NEET परीक्षा को लेकर जो ग्रेस मार्क वाले छात्र थे उन्हें दोबारा एग्जाम देने का मौका मिलेगा। इस वक्त की बड़ी खबर। और जो छात्र दोबारा neet exam की मांग कर रहे हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक विंडो खुला छोड़ा है। यह कहा है कि अगर भविष्य में यह फैसला हम सुनाते हैं कि एग्जाम को रद्द किया जाएगा तो फिर जो ये पूरी प्रक्रिया है जिसके तहत अभी काउंसलिंग हो रही है या जिसके तहत एग्जाम्स में कॉलेजेस में एडमिशन होगा, यह खुद ब खुद रद्द हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह विकल्प खुला छोड़ा है। इस बड़ी खबर पर हमारी नजर लगातार बनी हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल इस मामले में अब आठ जुलाई को इस पर अब नजर रहेगी सबकी, क्योंकि इस पर रिएक्शंस आ रहे हैं। रिएक्शन सुनाते हैं आपको, रिएक्शन सुनाते हैं।
इशू हमने ये रेस किया था कि जो आपने ग्रेस मार्क्स पेपर लीक का इशू था और तीसरा ग्रेस मार्क्स का इशू था। तो आज ग्रेस मार्क्स का इशू कोर्ट ने कंसिडर किया है और उसमें ये कोर्ट ने ये बोला है कि कोर्ट nta ने आके क्लैरिफिकेशन दिया है, एक कमेटी बनाई जिसके बेसिस पे कोर्ट ने ये बोला है कि ठीक है, जितने भी स्टूडेंट्स ने जिनको ग्रेस मार्क्स अवार्ड हुए हैं ये सब दोबारा से अपीयर होंगे ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को और इनका रिजल्ट थर्टीएथ ऑफ जून को डिक्लेयर किया जाएगा।
लेकिन लेकिन सर एक सवाल और कि आखिर कोर्ट ने कोर्ट में ये बड़ी हार है nta की कि उसने माना कि ग्रेस मार्क गलत दिए गए थे,
जी, मेरा मानना तो यही है कि हमारी ये छोटी सी तो जीत है आज की डेट में कि उन्होंने आके ये चीज़ कोर्ट में मानी कि हाँ ग्रेस मार्क्स गलत तरीके से दिए गए थे। उन्होंने एक कमेटी बनाई और उन्होंने सारा कैंसिल करके फिर से एग्ज़ाम करवाने के लिए बोला है।
तो आज के इस फैसले का जिस्ट यह है कि जो पंद्रह सौ तिरसठ छात्र थे जिनको ग्रेस मार्क्स मिला है उनको परीक्षा दोबारा देनी होगी।
लेकिन अगर ये।
साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने इस परीक्षा को रद्द करने के मामले में पूरी तरह से इसे खारिज नहीं किया है। कहा है कि आठ जुलाई को अगली सुनवाई होगी और अगर हम परीक्षा रद्द करते हैं तो ये जो पूरी प्रक्रिया है काउंसलिंग की वो स्वतः रद्द हो जाएगी। इस बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। आप बने रहिए Zee News के साथ।
Zee News.